ओम स्री गनेश राइनमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 मार्च शनिवार के राशी फल के बारे में कि यह दिन तोला राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो कहुंश सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो जीवन साती से आज आपको शेहुग प्राप्त हो सकता है परन्तु उसके लिए संबंध मदूर बनाए रखना बहतर रहेगा वेवसाएक दरश्टी से आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होनी की संभावना बन रही है इसलिए यदि आप कार्रे वेवसाए से जुड़े हैं तो उसे आज बहतर दिसा देने का प्रत्न करें आप जिस भी किसी कार्रे को कर रहे हैं उस कार्रे से संबंधित आज आपको अच्छी काम्यावी प्राप्त होनी की संभावना बन रही है साथे साथ आपको नोकरी बदलने में भी काफी लाब मिल सकता है और आपके केरियर के लिए यह परिवर्तन काफी अच्छा सिद्ध होगा दूसरी और विद्ध्यार्तियों को भी उच्छ सिद्धा प्राप्त करने के अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं जिससे उनकी लंबे समय से प्रतिक्षित उच्छ सिद्धा की कामना पूरी हो सकती है ज्यादोस्तो कारे च्छेत्र से जुड़े लोगों को भी आने वाले समय में पदुन्नती के रास्ते खुलेंगे और आपको ने ने विचार आएंगे जिन्हें अपना कर आप कारे इस्थल पर भी अच्छा प्रदसन कर पाएंगे आप अचल समपत्ति प्राब्ति के लिए भी निवेस कर सकते हैं तो आपको लाब प्रद हो सकता है कामकाज से संबंदित किसी मित्र से भी संबंद अच्छे हो सकते हैं ज्याद दूस्तों आज का दिन आपके लिए बहुत यच्छा रहेगा परिवारे के जीवन में उल्लास में वातावरन रहेगा सुब समाचार मिलने से तथा प्रवास होने के कारण मन काफी प्रफुलित रहेगा मित्रों से सैयुग मिल सकता है यदि आप घर परिवार के साथ किसी कारे को करने का ब्रेतन करते हैं तो वह भी आज सफल हो सकता है जिससे आपका मन बहुत दिप्रसन रहेगा दोस्तो साथी साथ यदि आप नोकरी करते हैं तो भी साइड वैवसाय करने का आज आप प्रैतन कर सकते हैं या किसी के साथ मिलकर कार्य वैवसाय को नई दिसा दे सकते हैं या आप किसी तरह का कोई निवेस करने का मन बना रहे हैं तो भी आप कर सकते हैं जिससे आपको काम्याभी अच्छी प्राप्त हो सकती हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो कुछ लोगों का अपने परिवार से अलगाव हो सकता है इसके अतिरिक्त आप अपने कर छित्र में व्यस्त होने के कारण तथा जीवन के अन्य पहलूँ पर अधिक समय देने के कारण अपने परिवार को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिसकी कमी आपके परीजनों को खलीगी साथि साथ यदि आप नौकरी करते हैं तो आपको अपने काम पर पूर्ण रूप से ध्यान देना होगा अन्य था आपके कार्यले में आपको परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है कार्य सफलता के लिए आपको द्रण इक्षा सकती और मनोवल की आवशकता होगी साथि साथ आप अपने वित्य प्रवंदन के प्रती काफी सचित रहेंगे फिर भी आपके खर्च और बचत के बीच उतार चड़ाव की इस्तिती बनी रह सकती है इसे बहतर बनाने के लिए आपको उत्तम वित्य प्रवंद पहले से ही तेयार करना चाहिए ताकि प्रती कूल समय में परिशानियों से बचा जा सके यदा कदा अनावशक बातों को लेकर घर में कहा सुनी हो सकती है माता का शयोग तथा सुक प्राप्त आपको हो सकता है परन्तु पिता के सयोग और सुक को लेकर सस्पेंस हो सकता है साथी साथ कारे छेत्र में भी काम के अधिकता रहेगी और कारे सपलता के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करने पड़ेगी परदोर के बावजूद कारों में अफेक्चित सपलता नहीं मिलने से मन वेथित रहेगा किरूद पर आज आप नियंतन एम मानी पर सेयम रखे अनियता बेवजा विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफ धन रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली हैं दोस्तो आज आप कहीं गूमने फिरने के लिए ओफर कर सकते हैं तब ही आपके प्रेम जीवन में विरत्दी होगी और प्यार के साथ साथ हर तरह के सेयोग की संभावना उत्पन हो सकती है एक दूसरे के कामकाज को लेकर भी आज सेयोग हो सकता है जया दोस्तो आज आप अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनन्द लेंगे और अपने प्रेत्म को स्पेसल फील करेंगे इससे आपके प्रेम जीवन में मधूरता और बढ़ेगी और एक दूसरे के प्रती आकरशन की भी वरत दी होगी जैदोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आज इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं परन्तु आप अपने प्रेमी प्रेमिका के उपर पूर्ण विस्वास रखते हुए एक दूसरे के साथ समय बिताने का आज प्रेतन करें साथ साथ यदि आप किसी को प्यार करते हैं और उसे पता ही नहीं तो ऐसे में एक दूसरे को समझना और एक दूसरे को समझाना आवशक है यदि आप पहले से ही किसी को प्यार करते हैं तो आप उनको प्रपोज कर सकते हैं आज का दिन आप के लिए बहुती लकी सावित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रहों की इस्तिती आपके अनुकूल रहने से आर्थिक लाब और नौकरी में तरक्की के योग बन रहे हैं कारोबार आज अच्छा चलेगा और कारों में आज आज आपको अच्छी सपलता मिलने से धन लाब के इस्तिती रहेगी विध्यर्तियों के लिए वे समय आज का काफी अच्छा रहेगा दोस्तो साती सात आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेश कर सकते हैं जो आपके लिए भविस्ते में आगे चलकर काफी लाबदाएक साबित होगा या दोस्तो धन के लेंदेन के लिए भी आज का समय आपके लिए बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तो कारे छित्र में आपके अनुकूल वाता वरन रहेगा हाला कि कारे भार की भी अधिकता रहेगी लेकिन कारों में सपलता मिलने से धनलाब की भी काफी अच्छी स्थिति रहेगी नौकरी में भी तरक्की के योग आपके लिए बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपको अपने स्वास्थ का भी विशे सुलूप से ध्यान रखना होगा क्योंकि अत्यादिक सोचने और चिंताओं के कारण आपका स्वास्थ बिगड़ सकता है साथ साथ पेट से संबंदित समस्याएं अधिक परिशान आपको कर सकती है इसलिए आज आप नेगटिव विचारों से दूर रहें सोचने समझने में आप समय अपना व्यर्थ ना करें और साथ साथ अपने खान पान पर भी आज आप विशे सुलूप से ध्यान दें साथ साथ दोस्तों अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रुजाना योग करें वयाम करें सुष्थ रहें दोस्तो अब बात कलेते हैं आज आप के लिए विशे सुपाय क्या है दोस्तो आज आप शिनान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक रोटी लें और इसके बाद आप इस एक रोटी को एक साफ बरतन में रखकर अपने सामने रख लें और इस रोटी के सामने आप बैठ कर अपनी इक्षा पूरी होने की मनो कामना करें या दोस्तो इसके बाद आप इस एक रोटी को भगवान शनिदेव का इसमनर करते हुए काले कुत्ते को या फिर काली गाय को खिला दें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान शनिदेव आपसे बहुत जल्द प्रसन होकर आपकी सभी मनुकामना को पूर्ण करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल लेगी हैं समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कारे बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान शानिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट सबोक्स में जैशानिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद